मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव हाथियों के इंटर स्टेट मूवमेंट को लेकर छत्तीसगढ़ सरकार से चर्चा करेंगे। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ सीएम विष्णु देव साय के साथ पड़ोसी राज्य से हाथियों के झुंड के मध्य प्रदेश में घुसने से पैदा हो रही चुनौतियों पर वे चर्चा करेंगे। देखिए खास रिपोर्ट।
मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव छत्तीसगढ़ के दौरे पर हैं। मोहन यादव छत्तीसगढ़ के राज्योत्सव में शामिल होंगे। इस दौरान वे मध्य प्रदेश में हाथियों की मौत का मुद्दा भी छत्तीसगढ़ में उठाएँगे। दरअसल पिछले सप्ताह मध्य प्रदेश के उमरिया जिले में बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में 10 हाथियों की मौत हो गई थी। हाथियों की मौत की उच्च स्तरीय जांच के बाद रविवार को यादव ने बीटीआर के दो वरिष्ठ अधिकारियों को निलंबित कर दिया। इससे पहले उमरिया जिले में एक हाथी ने तीन लोगों की जान भी ले ली थी। सीएम यादव ने कहा, हाथियों से संबंधित घटनाएँ आमतौर पर छत्तीसगढ़ से हाथियों के झुंड के आने के कारण होती है। मैं इस मुद्दे को मुख्यमंत्री के समक्ष उठाऊँगा। मोहन यादव ने कहा, दोनों ही राज्यों के वन विभागों को आपस में समन्वय स्थापित करना चाहिए ताकि हाथियों के बड़े झुंडों के प्रवेश के कारण पैदा होने वाली स्थिति से बचने के लिए हम एक दूसरे के संपर्क में रह सकें।
प्रसन्नता है कि मध्य प्रदेश से एक हिस्सा निकल के छत्तीसगढ़ जब अलग हुआ है तो छत्तीसगढ़ के राज्य गठन में भी हमारी यशस्वी प्रधानमंत्री स्वर्गीय भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी जी की भूमिका थी और छत्तीसगढ़ बीच में थोड़ा सा समय एक सरकार गलत गई तो काफ़ी पिछड़ गया था। मुझे संतोष है कि हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री के नेतृत्व में विष्णुदेव साय जी और उनका पूरा मंत्रिमंडल जहाँ अपने छत्तीसगढ़ को विकास के एक नए मुकाम तक पहुँचा रहा है। ऐसे में आज राज्य उत्सव का आयोजन उनने किया है और मुझे मुख्य अतिथि करके बुलाया है। तो छत्तीसगढ़ एक तरह से हमारा अपना मध्य प्रदेश से उनका गहरा रिश्ता है। विकास के मामले में कई कारणों से हमारे आपस के संबंध भी हैं। मैं अपनी ओर से उस उत्सव में भी शामिल होऊंगा और विकास के मामले में हम सब मिलकर के वो नए संकल्प लेंगे जिससे मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ मिलजुल कर आगे बढ़े। एक और ख़ास बात है, हम सबको जानकारी है कि ये जो हमारे हाथी की घटना होती है आमतौर छत्तीसगढ़ से आते हैं। मैं मुख्यमंत्री के सामने भी ये विषय लाऊंगा कि ये छत्तीसगढ़ से आने वाले दलों के माध्यम से जब हाथी हमारे इधर आते हैं, दोनों सरकारें मिलकर के फॉरेस्ट का ऐसा कोई तालमेल बनाए कि ऐसे बड़े जानवरों के बड़े दल आने के कारण से आकस्मिक रूप से जो दूसरी स्थिति बनती है उससे बचने के लिए हम एक दूसरे के संपर्क में रहें। मेरी अपनी ओर से इस उत्सव के आनंद के लिए भी और ये भविष्य में होने वाली कठिन चुनौतियों के लिए भी हम उनके मिलकर बात करेंगे। एक बार फिर छत्तीसगढ़ के राज्योत्सव के अग्रिम बधाई।
गौरतलब है कि रविवार को मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने हाथी टास्क फोर्स, रेडियो ट्रैकिंग और वन्यजीव विशेषज्ञों की मदद से एक दीर्घकालिक योजना की जरूरत पर जोर दिया ताकि जंगली हाथियों की मौतों और मनुष्यों पर हमलों की पुनरावृत्ति को रोका जा सके। कुल मिलाकर मोहन यादव हाथियों की मौत के बाद बेहद ही गंभीर नजर आ रहे हैं। Bureau report, MP news, Bhopal.